हरे कृष्णा। Akshay अर्थात जिसका कभी क्षय नहीं होता है, तृतीया अर्थात तीसरा दिवस। अक्षय तृतीया का अर्थ है जिसका कभी नाश नहीं होता है। और इस अक्षय तृतीया के दिन किया गया दान और लिया गया ज्ञान हमेशा अक्षय हो जाता है, उसका फल अक्षय हो जाता है। तो इस अक्षय तृतीया से जुड़ी हुई हम विशेष रोचक दस बातें आपको आज बताएंगे। पहली घटना है, जैसे ही हम वृंदावन का नाम सुनते हैं तो वृंदावन का नाम सुनते ही हमारे मन में वृंदावन के बांके बिहारी का स्मरण होता है। तो आज के दिन अर्थात इस अक्षय तृतीया के शुभ मुहूर्त पर वृंदावन के बांके बिहारी के चरणों के दर्शन पूरे साल भर में एक ही दिन होते हैं, वह अक्षय तृतीया का दिन। दूसरा, इस अक्षय तृतीया को हम युगातीत के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि इसी अक्षय तृतीया के दिन चारों युगों का प्रारंभ होता है। कलयुग, द्वापर, त्रेता, सतयुग, इन चारों युगों का प्रारंभ इस अक्षय तृतीया के शुभ दिवस से ही होता है। और तीसरा, इस भौतिक संसार में हम सबको पावन करने के लिए गंगा मैया इस धरातल पर इस अक्षय तृतीया के दिन से ही अवतरित होते हैं। वैसे तो पहले वो भगवान शिव के जटा पर थी, लेकिन शिव जी के जटा से निकल के इस धरातल पर इस अक्षय तृतीया के दिन ही आती हैं। चौथा, भगवान के दस अवतारों में से एक विशेष अवतार भगवान परशुराम का अवतार आज के दिन से ही अवतरित होता है। आज के शुभ दिवस पर ही अवतरित होते हैं भगवान परशुराम। परशुराम जी से जुड़ी हुई ऐसी घटनाएं बहुत सारी हैं। परशुराम जी का नाम सुनते ही हमें स्मरण हो रहा है, भगवान परशुराम ने अपने पिता का बदला लेने के लिए 21 बार इस संसार से क्षत्रियों का संहार किया था, इस संसार को क्षत्रियों से विहीन किया था। नंबर पाँच, इस अक्षय तृतीया के शुभ मुहूर्त में ही आज के दिन ही भगवान द्वारिकाधीश अपने परम मित्र सुदामा जी को इसी दिन द्वारिका में मिले थे। नंबर छह, देवताओं के खजांची कुबेर जी को भी इसी दिन देवताओं का खजांची बनाया गया था। नंबर सात, इसी दिन सूर्यदेव के द्वारा युधिष्ठिर महाराज को अक्षय पात्र दिया गया था, जिस अक्षय पात्र में द्रौपदी जब तक अन्न ग्रहण नहीं कर लेती थी तब तक उसमें असीमित मात्रा में अन्न मिलता था। द्रौपदी के अन्न ग्रहण करने के पहले जितना भी अन्न चाहिए, जितना भी भोजन चाहिए, उस अक्षय पात्र से मिलता था।
और आज ही के दिन श्रील व्यासदेव ने सबसे बड़े ग्रंथ महाभारत, जिसमें लगभग एक लाख श्लोक हैं, उस ग्रंथ की रचना आज ही के दिन से प्रारंभ की थी। श्रील व्यासदेव ने उस ग्रंथ को बोला था और गणपति देव ने उसे लिखा था, लिपिबद्ध किया था। नंबर नौ, गौ माता की माता, जिसे हम कामधेनु माता या सुरभि माता कहते हैं, वह भी आज ही के शुभ मुहूर्त पर ही इस दिन प्रकट हुई थी। नंबर दस, चंदन यात्रा का प्रारंभ भी अक्षय तृतीया के दिवस से ही होता है, जो आगे 21 दिनों तक चलता है। इस दिन से भक्त लोग भगवान को चंदन का लेप लगाना प्रारंभ करते हैं, क्योंकि ये बैसाख मास में चिलचिलाती धूप से भगवान को शीतलता प्रदान करने के लिए चंदन का लेप लगाया जाता है, जो सारे मंदिरों में भगवान के दिव्य दर्शन भी किए जाते हैं और भगवान को शीतलता प्रदान की जाती है। ये दस बातें आपको कैसी लगी आप कमेंट करके हमें ज़रूर बताइए। यदि वीडियो अच्छी लगी, कुछ जानकारी भरी लगी तो इस वीडियो को औरों को शेयर भी कीजिए। अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। हरे कृष्णा।